नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yogesh Tomar maths पर। आज हमारा जो टॉपिक है वो ratio and proportion है। तो पहले मैं पूछ लूं आपसे कि कैसे हैं आप। से उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे ही होंगे और होने भी चाहिए। तो हमारा जो टॉपिक दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को ratio and proportion, तो हम एक नया टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए और बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे इस टॉपिक को हम कि ratio क्या होता है, proportion क्या होता है, इन सब बातों पर हम डिस्कस करेंगे, इन सब बातों पर हम चर्चा करेंगे भाई। और एक और बात बता दूं मैं कि आज की इस वीडियो ratio से पूरा maths कैसे लिंक किया जा सकता है इस पर हम चर्चा करेंगे। जितना भी maths है हम ratio से, क्योंकि हम प्रॉफिट एंड लॉस में भी बहुत सारे क्वेश्चंस में क्या ऑलमोस्ट प्रॉफिट एंड लॉस में भी हम ratio लगाते हैं, परसेंटेज को भी हम ratio में कन्वर्ट करके ही सॉल्व करते हैं, साथ के साथ हम एस आई सी आई इन सबको भी ratio में कन्वर्ट करके ही करते हैं। तो ratio टॉपिक आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेटा टाइम एंड distance भी ratio पर की जाती है, टाइम एंड वर्क भी ratio पर किया जाता है। ऑलमोस्ट बहुत सारे टॉपिक्स सारे के सारे कहाँ भाई मेंसुरेशन में भी जहां जरूरत पड़ती है, क्योंकि ratio कोई सही मायने में देखा जाए ना तो ratio सही मायने में कोई chapter नहीं है, क्योंकि ratio chapter नहीं है। ratio क्या है? दो नंबर्स के बीच की प्रॉपर्टी। तो ratio कोई भी दो या दो से अधिक नंबर्स के बीच की प्रॉपर्टी है बच्चा। तो सही मायने में आप इसको एक method बोल सकते हो, एक प्रॉपर्टी कह सकते हो, एक क्वालिटी कह सकते हो, किसकी? नंबर्स की, ठीक है, एक थ्योरी कह सकते हो आप ratio को, लेकिन सही मायने में chapter नहीं है। तो हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं आज, और आज की क्लास जो है वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो कहीं पर मत जाइएगा। और चैनल पर अगर नए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हमारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें, और लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और वीडियो को अभी शेयर कर दीजिए जिससे आपके दोस्त भी देख सकें। तो देखिए, हाँ मैं बताता हूं आपको कि ratio एक्चुअल में होता क्या है भाई, जिसको आप लोग हिंदी में बोलते हो अनुपात। तो आप इस बात को समझिए कि ratio एक्चुअल में है क्या भाई। ये एक प्रॉपर्टी है दो नंबर्स के बीच में कि कोई भी दो या दो से अधिक नंबर्स की आपस में तुलना कीजिए और तुलना करने के बाद उन नंबर्स को सिंप्लीफाई कर दीजिए भाई कि इसकी इससे तुलना की, इससे इसकी तुलना की, कि कौन सा नंबर पहला नंबर दूसरे का इतना गुना है या दूसरा तीसरे का इतना गुना है। तो उनके बीच में तुलना करना क्या कहलाता है? ratio कहलाता है। और सबसे बड़ी बात यह है बच्चा कि ratio उन्हीं नंबर्स के बीच में बनता है जिनके यूनिट सेम होते हैं।
भाई ऐसी क्वांटिटीज होनी चाहिए दो या दो से अधिक, टू और more than quantities of same unit, ठीक है। तो दो या दो से अधिक क्वांटिटी होनी चाहिए जो सेम यूनिट की होनी चाहिए। उस केस में जब आप उनके बीच में तुलना करोगे, कंपैरिजन करोगे, वहां आपका ratio बनेगा, ठीक है। अगर यूनिट सेम नहीं हुआ तो ratio कभी भी बनने वाला नहीं है। तो ratio अगर आपको बनाना है तो यूनिट का सेम होना बेहद जरूरी है, ठीक। अब इसके बाद आते हैं भाई कि तुलना करने पर आप यह कह सकते हो कि कोई भी दो राशियां हो या तीन राशियां हो, उनको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख दीजिए, उनको सरल कर दीजिए, उसको आप ratio कह सकते हो। या आप बोल सकते हो कि भाई कि ratio just like a lowest fraction, तो भाई न्यूनतम भिन्न जो होती है ना उसको आप ratio बोल सकते हो। जैसे मैंने कहा कि कोई भी दो नंबर्स हैं भाई थर्टी और मान लीजिए सेवेंटी, ठीक है। अब सत्तर और तीस ये दो नंबर हैं, इनका आपको ratio चाहिए, तो आप यहाँ पे इसका ratio बनाओगे लाला तो तीन अनुपात सात बन जाएगा। कितना बन जाएगा भाई? थ्री ratio सेवन बन जाएगा। अब देखो सर, यहां पर एक बात ध्यान से सुनिएगा, ये फर्स्ट नंबर था, ये सेकंड नंबर था। एक बात दिमाग में बिठा लीजिए कि सबसे पहली बात, आप कभी भी मैथ्स पढ़े हों और अगर पढ़ चुके हों और आज इस वीडियो को देख रहे हो, तो मैं आपको एक बहुत अच्छी बात बताने वाला हूं जो डिटेल में होगी। क्या भाई एक प्रूफ देने वाला हूं मैं आप लोगों को, क्योंकि आप पूरा मैथ्स पढ़ रहे होते हो, दो ratio की वैल्यू या तीन यूनिट की वैल्यू या थ्री एक्स का वैल्यू आप इन चीजों पर लिखते होंगे और एक वैल्यू निकल कर आता होगा, वहां से एक्स की वैल्यू निकालते होंगे, एक यूनिट की वैल्यू निकालते होंगे, एक ratio की वैल्यू निकाल रहे होंगे। वो सही मायने में क्या होता है कि उन नंबर्स के बीच में एचसीएफ होता है। तीस और सत्तर इन दोनों का एचसीएफ क्या होगा भाई? तो इन दोनों में सबसे बड़ी संख्या कौन है जिसका भाग जाता है, क्योंकि एचसीएफ क्या होता है, वो बड़ा नंबर जो क्या कर सके, डिवाइड कर सके। तो वो बड़ी संख्या जो डिवाइड कर सके उसे आप एचसीएफ बोलते हो। तो तीस और सत्तर दोनों में आपका दस का भाग जाता है और दस का भाग जाता है और ये दोनों दस से काटने के बाद ही तीन अनुपात सात में बनी है। तो कोई भी दो या दो से अधिक नंबर्स अगर ratio के फॉर्म में लिखी जाएंगी तो उन नंबर्स के एचसीएफ से डिवाइड करने के बाद लिखी जाएंगी, उन नंबर्स के एचसीएफ से डिवाइड करने के बाद लिखी जाएंगी बच्चा। अब यहीं पर एक बात दिमाग में रख लीजिए कि न ratio के जो टर्म्स होते हैं वो टर्म्स उन्हीं नंबर्स के अकॉर्डिंग सेम प्रॉपर्टी शो करते हैं। जो आप नंबर्स से करना चाहते हैं वो आप उन ratio के टर्म से भी कर सकते हो। अगर आपको नंबर्स में परसेंट बनाना है तो आप ratio के टर्म्स में भी परसेंट बना सकते हो। अब इसी जगह पर मैं आपको बताऊं कि आप परसेंट पढ़े हो तो आपने twenty percent equals to one upon five लिख लेते हैं हम, और जबकि सही मायने में ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या है, बीस और सौ, और वन अपॉन फाइव इसका मतलब है वन ratio फाइव दूसरे टर्म्स में आप बोल सकते हो इसको।
तो यहां पर क्या मतलब है? यस, इसका मतलब यह है लाला कि 20 और 100 को लेके आप सॉल्व करो या 1 और 5 को लेके सॉल्व करो, क्योंकि ये ratio की प्रॉपर्टी है लाला। क्योंकि ratio उन नंबर्स की तरह क्या कर रहा होता है, व्यवहार कर रहा होता है भाई, कि ratio उन्हीं नंबर्स की तरह बिहेव करेगा। जो भी कुछ आप नंबर्स के साथ करना चाहते हैं वो आप ratio के साथ कर सकते हैं और कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। एक बार अगर एक यूनिट की वैल्यू 15 आ गई तो आप समझ जाइएगा कि उस ratio वाली उस पूरी कहानी में, उस पूरे ratio में जितना भी आपका ratio में आपके टर्म्स जुड़े हुए हैं वो सभी टर्म्स आपके एक साथ क्या कर रहे होंगे, एक साथ सेम यूनिट ही निकाल कर देंगे आपको। अब देखिए जैसे मैंने बोला, अब देखो इन दोनों नंबर्स का सम देखिए आप कितना आया होगा 100, और इन दोनों ratio के टर्म्स का सम देखिए कितना आया होगा 10। ठीक है, अब 10 का डिवाइड 100 में करके देखो आप तो कितना आया 10। तो भाई 10 यूनिट का वैल्यू तो 10 सौ था, एक यूनिट का वैल्यू कितना आ गया बच्चा 10 आ गया। 10 यूनिट का वैल्यू 100 था और एक यूनिट का वैल्यू कितना आ गया भाई आपका 10 आ चुका है। अब यहां पर बात समझने वाली है, अभी आप इसको x कहते 3x 7x तो बोलते 10x, और 10x का वैल्यू 100 बोलते तो भी x का वैल्यू 10 आता। तो आप वही x कह लो, उसी को एक यूनिट कह लो, उसी को ratio कह लो, तीनों बातों का मतलब एक ही है, लेकिन बस आप लोगों को x लगते ही डर लग जाता है, यूनिट में प्यार आता है और ratio में तो आपको बेशुमार आता है। तो बात यही है बच्चा, सब सिर्फ लैक ऑफ नॉलेज है और कुछ नहीं है, सब भ्रम है। सही मायने में ये आपकी चीजें एक ही होती हैं, बस अंतर इतना होता है कि आप उसको देख के डर जाते हो। बचना है उससे, करना कुछ नहीं है। तो मैंने क्या बोला, नंबर्स की तरह व्यवहार करता है। अभी आप इन दोनों का डिफरेंस लो तो इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा बच्चा, इन दोनों का डिफरेंस आएगा आपका 40, ठीक है, और इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा बच्चा, 4 आएगा। अब 4 आएगा, 4 का डिवाइड 40 में करके देख लो भाई, 4 यूनिट का वैल्यू 40, एक यूनिट का वैल्यू अब भी कितना आएगा बच्चा, तो एक यूनिट का वैल्यू अब भी 10 ही आएगा। कितना आएगा, 10 ही आएगा। तो आप चाहे प्लस कीजिए माइनस कीजिए, जो आप नंबर्स के साथ करना चाहते हैं वो ratio के साथ कर दीजिए, आपके एक यूनिट की वैल्यू पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जितने से काटा गया होगा हर बार वही नंबर निकल के आएगा, और उस एक यूनिट का सही मतलब क्या है आपका एचसीएफ उन दोनों नंबर्स का। तो दो हैं तो दोनों का, तीन है तो तीनों का। यहां तक बात दिमाग में बैठ चुकी होगी आप लोगों के। अब ये तो हो गई आपकी ratio की basic introduction. अब यहीं पर बात आती है कि ratio बनाते कैसे हैं। तो मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देना चाहता हूं जिससे आप ratio बनाना सीख जाएं। तो देखिए two A, two A equals to suppose कीजिए मैंने थ्री बी लिख दिया भाई, ठीक है, और मैं आपसे पूछ रहा हूं कि तो ए ratio बी क्या होगा।
ठीक है बच्चा, मैं पूछ रहा हूं आपसे कि ए ratio बी क्या होगा। अब यहां से ए और बी का ratio बना लीजिए। तो भाई ए और बी का ratio कैसे बनाते हैं, अब देखो ए और ratio बी, इसका सही मतलब क्या है भाई कि ए ratio बी, इसको दूसरे टर्म्स में आप लिख सकते हो ए अपॉन बी, क्योंकि मैंने आपसे बोला कि ratio just like a lowest fraction. ठीक है भाई, तो ratio आपका ए अपॉन बी भिन्न के रूप में भी लिखा जाएगा। तो यहां से ए अपॉन बी लिख लो, ए अपॉन बी लिखोगे भाई तो बी को नीचे लेके आओगे ए के अपॉन में बच्चा, तो ए के अपॉन में ले आए हम, हम है ना। उधर कौन है आपका थ्री है, और इधर से कौन जाएगा बच्चा, दो जाएगा, तो दो अपॉन में जाएगा, तो ए थ्री हो गया और बी टू हो गया, तो यहां से थ्री ratio टू हो गया। अब इसी बात को दूसरे शब्दों में भी समझ सकते हो आप, कैसे भाई कि देखो इक्वल का साइन है और ratio बनाना है, तो ratio का मतलब है एक ही वैल्यू। तो अब ए के सामने कौन है बच्चा, थ्री है, तो आप ए का वैल्यू थ्री बोलिए। बी के सामने कौन है बच्चा, तो आपका टू है, तो आप बी का वैल्यू टू बोलिए। दोबारा से सुन लीजिए, ए के सामने बी आपका थ्री है, बी के सामने कौन सा नंबर है, टू है, तो ए का वैल्यू थ्री हो जाएगा और बी का वैल्यू टू हो जाएगा। यहां से आपका ratio बन गया। ऐसे ही मैं कुछ और आपको दो तीन एग्जाम्पल्स देता हूं। मैंने कहा भाई कि two A equals to three B equals to four C. अभी यहां पर तीन नंबर ले लिए और हमें बनाना है A ratio B ratio C. ठीक है, A ratio B ratio C बनाना है अभी हमें। तो कैसे बनाएंगे हम? अब भाई मुझे ए चाहिए तो मैंने क्या बोला, ए को छिपा दीजिए और इक्वल का साइन होना चाहिए सब जगह पर, किसका साइन होना चाहिए, इक्वल का। तो ए को छिपा दिया। अब यहां से बी और सी इन दोनों के पास कोफिशिएंट है तो दोनों का मल्टीप्लाई कर दो भाई, तो चार तिया कितने हो जाएंगे बच्चा, बारह हो जाएंगे। ठीक है, अब ये बारह हो चुके हैं। अब मुझे बी चाहिए तो बी को छुपा दो भाई। अब ए और सी के कोफिशिएंट्स का मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो गया, आठ, चार दूनी आठ। अब मुझे सी चाहिए तो सी को छिपा दो भाई। अब बी और ए के कोफिशिएंट्स का मल्टीप्लाई कर दो तो दो तिया छह हो गया। अब अगर ये कट रहे हैं किसी से तो काट दो, क्योंकि सिंपलेस्ट फॉर्म होनी चाहिए भाई। आपका ratio क्या रहेगा, हमेशा सिंपलेस्ट फॉर्म रहेगा, बिल्कुल जितना छोटा हो सकता है उतना छोटा देखेगा। तो अब बारह आठ छह इनका ratio क्या हो जाएगा भाई, छह चार और कितना हो जाएगा, तीन। तो छह चार तीन ये आपका ratio बन जाएगा। यहां पर ए बी सी का combined ratio बन जाएगा। क्लियर है? अब ऐसे ही एक और एग्जांपल लेते हैं सेम इसी पैटर्न पर। मैंने कहा भाई five A equals to six B equals to Lala seven C. अब मुझे यहाँ A ratio B ratio C चाहिए। देखो बनाने का बेसिक भी होता है, आप इसके इक्वल के मानेंगे, फिर ए का वैल्यू निकालेंगे, फिर बी का वैल्यू निकालेंगे, फिर सी का वैल्यू निकालेंगे और उनको फिर उसके बाद में ratio में कन्वर्ट कर लेंगे आप।
तो भाई यहां से five A equals to six B equals to seven C, और मुझसे पूछा जा रहा है A ratio B ratio C, तो कैसे ए चाहिए तो ए को छिपा दो भाई, तो बी और सी सात छिक के बयालीस हो गए बच्चा, ठीक है। अब मुझे बी चाहिए तो बी को छिपा लो भाई, तो पांच सत्ते पैंतीस हो गए लाला, ठीक है। अभी मुझे सी चाहिए तो सी को छिपा दो भाई, तो पांच और छह तीस हो गए। अभी अगर ये कट रहे हो तो काट दो, अदरवाइज यही आंसर हो चुका होगा आपका कि ए बी सी का ratio कंबाइंड बयालीस अनुपात पैंतीस अनुपात तीस हो गया होगा। यहां तक आपको बात समझ आ गई होगी। और अगर ये चीजें समझ में आ रही हैं और कुछ नहीं करना हमें, बहुत आसान है ratio बनाना, ठीक। अगर ratio बनाना आता है तो भाई क्वेश्चंस भी कर सकते हो, क्योंकि क्वेश्चंस में आएगा क्या भाई, आएगा क्या, आएगा तो ना ratio बनाना ही तो आएगा। अभी यहां पे करेंगे कैसे, अब एक और एग्जांपल लेता हूं मैं, ठीक है। एक और एग्जांपल लिया भाई मैंने, क्या एग्जांपल लिया, three A sorry A upon A upon three equals to B upon five equals to C upon eight, ठीक है जी। अभी यहां से जनाब पूछ रहे हैं कि ए अनुपात बी अनुपात सी क्या होगा। अब देखो मैं आपको बोल रहा था ना, यहां पे के मान के कर सकते हो, तो यहां पे आप के लेट करते हो तो A upon three equals to K होगा, तो थ्री अपॉन से उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई करेगा तो ए का वैल्यू हो जाएगा थ्री के और बी का वैल्यू हो जाएगा फाइव के और सी का वैल्यू हो जाएगा सेम ऐसे ही एट के। उनका एलसीएम सॉरी ratio लोगे तो थ्री के ratio फाइव के ratio एट के, के कैंसिल हो जाएगा, तीनों में कॉमन होने की वजह से कट जाएगा, और कट जाएगा तो ratio क्या बचेगा तीन पांच आठ। तो जब भी अपॉन के केस में लिखे हो ये नंबर, यहां पर भी इक्वल का साइन है, यहां पर भी इक्वल का साइन है, इन दोनों केसेस में डिफरेंस क्या है भाई, तो दोनों केसेस में डिफरेंस ये है बच्चा कि यहां पर प्रोडक्ट में दे रखा है ए के साथ, बी के साथ और सी के साथ, यहां पर आपका इनटू में सॉरी अपॉन में दे रखा है, और अपॉन में अगर डिजिट्स दे रखे हो बीच में इक्वल का साइन हो तो इनटू वाले केस में जो चाहिए उसको छिपाओ, मल्टीप्लाई कर लो, अपॉन वाले केस में जो उसके नीचे नंबर लिखा है उसी को लिख दो भाई। तो ए का वैल्यू यहां से क्या हो जाएगा थ्री, बी का वैल्यू यहां से क्या हो जाएगा फाइव और सी का वैल्यू यहां से क्या हो जाएगा भाई आठ हो जाएगा, और यही आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अब यहीं पर एक और एग्जांपल लेते हैं लाला हम कंबाइंड ratio बनाने का। सपोज करो अब मुझे दो अलग अलग ratio दे रखे हैं कि A ratio B equals to दे रखा है टू ratio थ्री, ठीक है, B ratio C equals to दे रखा है भाई फोर ratio फाइव। अभी मुझसे पूछा जाता है कि A ratio C ratio B क्या होगा। अब देखो सर ये पूछा जा रहा है मुझसे, ठीक है, देखो ये पूछ रहा है combined ratio. अब combined ratio मुझे बनाना आता है तो मैं बना तो लूंगा, लेकिन करना क्या है कि combined ratio बनाएंगे हम अपनी शर्तों से, उसके पूछने से नहीं भाई हम क्या बना सकते हैं ये हमें भी तो पता होना चाहिए। हम जो बना सकते हैं उसको फिर बाद में हम कन्वर्ट भी कर सकते हैं, तो ये कहानी होती है। करना क्या है कि आपको combined ratio बनाने के लिए, क्योंकि देखो मैंने आपसे बोला था कि भाई ratio कहां बनेगा, जहां यूनिट सेम होंगे। अगर यूनिट सेम नहीं है तो ratio नहीं बनेगा, और ratio बनाने के लिए आपको यूनिट सेम करने पड़ेंगे। अब देखो सर, ए और बी का ratio बन रहा है, इससे पता चलता है कि जो यूनिट ए का रहा होगा वही यूनिट बी का रहा होगा। जैसे बी और सी दोनों का ratio बन रहा है, इससे पता चल रहा है कि जो यूनिट बी का रहा होगा वही यूनिट सी का रहा होगा। अब दोनों के यूनिट सेम रहे होंगे बच्चा, है ना, तो यहाँ ए और बी के और बी और सी के। अब देखो बी दोनों में कॉमन है, तो इससे पता चल रहा है क्या कि ए और सी के यूनिट भी सेम ही रहे होंगे, क्योंकि बी ने जो यूनिट रखा होगा वही ए का रहा होगा, बी का सी का यहां बराबर रहा होगा। बी दोनों में कॉमन है तो तीनों के यूनिट कैसे रहे, सेम रहे बच्चा। और अगर सेम यूनिट हुए तो इनका combined ratio बनेगा, अदरवाइज इनका combined ratio नहीं बनेगा, ठीक है। अब यहां से कॉमन कौन है, बी, तो देखो कॉमन वाले को पकड़ लो। यहां कॉमन कितना है, तीन है, ठीक है, और यहां कॉमन कितना है भाई, चार है, क्योंकि यहां बी का वैल्यू थ्री है और यहां फोर है। लेकिन यार बी तो बी होता है ना, वो ए के साथ तुलना की जाए या उसकी सी के साथ तुलना की जाए, लेकिन उसकी जो वैल्यू है वो तो सेम ही रही होगी भाई। इसके साथ दो गुना तीन गुना कुछ भी आया होगा, इसके साथ चार गुना पांच गुना कुछ भी आया होगा, लेकिन अगर वो पचास है तो ए के साथ भी पचास होगा और सी के साथ भी पचास होगा, तो दोनों केसेस में पचास ही रहा होगा। और अगर पचास रहा होगा तो सिंपल सी बात क्या है कि दोनों जगहों पर उसका बराबर होना लाजमी है। तो combined ratio जब भी बनाना है आपको तो इन दोनों को इक्वल कर लो भाई, कि जो कॉमन कौन है, बी। तो इक्वल करने के लिए दो, दो तरीके हैं, देखो तीन तरीके, मैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें बताना चाह रहा हूं कैसे कर सकते हो आप। देखो यहाँ तीन है, यहाँ चार है, तीन और चार को बराबर कैसे किया जा सकता है बच्चा, मल्टीप्लाई करके। यहाँ चार का कर दिया जाए, ठीक है, और यहाँ तीन का कर दिया जाए, ये इक्वल हो जाएंगे। चार और दो आठ हो जाएगा, ए का वैल्यू, चार और तीन बारह हो जाएगा, बी का वैल्यू, तीन और चार बारह हो ही चुका है, और तीन और पांच पंद्रह, सी का वैल्यू हो जाएगा। कैसे, यहां से चार से दो का मल्टीप्लाई किया तो ए हो गया आठ, चार का तीन में मल्टीप्लाई किया बी हो गया बारह, अब तीन का मल्टीप्लाई चार में किया बी हो गया बारह, और तीन का मल्टीप्लाई पंद्रह में किया बी सी हो गया पंद्रह। तो आप लिख सकते हो कि सी का वैल्यू कितना भाई पंद्रह, ठीक है, और यहां से बी का वैल्यू कितना भाई बारह, और ए का वैल्यू कितना लिख सकते हो आठ, और ये combined ratio बन गया। एक तरीका तो ये है। अब देखो सर, मैं चाहता हूं पर क्या कि आप हर क्वेश्चन के लिए कर पाए, और हर क्वेश्चन के लिए क्योंकि Calculation में उलझ जाओगे तो उससे बेहतर तरीका है कि आप आसान तरीके से कीजिए, क्योंकि आप अगले क्वेश्चन में जिसमें दो तीन संख्याओं की जगह पर चार पांच संख्याएं भी हो जाएं। यूपीएसआई 2017 ने छह संख्याओं तक के ratio पूछे थे, सात संख्याओं तक के भी ratio पूछे थे उसने यूपीएसआई 2017।
बत्रा ने आपका जी तक A B C D E F G G तक के नंबर्स के ratio पूछे थे उसने, ठीक है। तो मैं वही बताना चाह रहा हूं कि आप कितने भी नंबर्स के ratio आ जाएं, क्योंकि आप ऐसे कितनों संख्याओं में बराबर करने के लिए मल्टीप्लाई करोगे, ये तीन संख्याओं के लिए बेहतर है, मैं मानता हूं इस बात को, ठीक। अभी यहां पर A ratio B ratio C ही क्यों लिखा, देखो कॉमन कौन है, बी है, तो कॉमन वाले टर्म को पकड़ो, कॉमन वाले टर्म को पकड़ लोगे आप, उस कॉमन वाले टर्म को बीच में रखो। किसके साथ कॉमन है वो, ए के साथ और सी के साथ, दोनों के साथ कॉमन है तो भाई उसको बीच में रख लो और सॉल्व कर लो। तो यहां बी का वैल्यू कितना रहा होगा बच्चा, तो बी का वैल्यू देखो यहां पे ए के साथ तीन है और यहां ये दो है, ठीक है भाई। बी का वैल्यू ए के साथ तो तीन है और ए की वैल्यू दो है, ठीक। अब देखो बी की वैल्यू एक और है, बी की वैल्यू ये रही बच्चा चार, ठीक। अब चार है तो नई लाइन शुरू करो, तो भाई चार लिख लो बी की वैल्यू, और सी की कितनी लाला पांच, तो सी की पांच लिख दो। अब ये दोनों लिख चुकी है। अब लिखने के बाद देखो आपको यहां पर ये जगह खाली दिखाई दे रही होगी और ये जगह खाली दिखाई दे रही होगी। इन खाली वाली जगहों पर इसके बगल वाले नंबर को लिख दो। इन खाली वाली जगहों पर इसके बगल वाले नंबर को लिख दो, बगल वाले को, न ऊपर वाले को न नीचे वाले को, भैया साइड वाले को, जो उसके बगार बराबर में बैठा है ना उसको लिखना है। तो इसके बराबर में कौन बैठा है, चार बैठा है बच्चा, तो यहां चार लिख दो। इसके बराबर में कौन बैठा है भाई, तीन बैठा है, तो यहां तीन लिख दो, ठीक है। अब इनका मल्टीप्लाई कर दो, दो चौके कितने भाई आठ, तीन चौके कितने भाई बारह, ठीक है, तीन पंजे कितने भाई पंद्रह। तो देखो आठ बारह पंद्रह ये ratio आया ए बी और सी का। हमने बी को बीच में क्यों रखा, क्योंकि बात दिमाग में रख लीजिए, जब भी कंबाइंड ratio बनाया जाएगा तो कॉमन टर्म की वजह से बनाया जाएगा। अगर कॉमन टर्म नहीं होगा तो ratio नहीं बनेगा, अगर कॉमन टर्म हुआ तो ratio जरूर बनेगा, डेफिनेट बनेगा। क्लियर है? इतनी सी बात आपको दिमाग में बैठ गई होगी। अब देखो सर, यहां पर उसने पूछा था ratio हमसे क्या, ए सी बी, उसने पूछा था भाई A ratio C ratio B. अब देखो सर, ए उठा लो यहां से आठ, ठीक है, सी उठा लो यहां से पंद्रह, ठीक है, और बी उठा लो यहां से कितना भाई बारह, और ये बन गया कंबाइंड ratio आठ पंद्रह और बारह। कर पाओगे, बना पाओगे आप ऐसे ratio? तसल्ली से इज्जत के साथ बनाइएगा, कीजिएगा। अब देखो तीन संख्याओं का आप कंबाइंड ratio बनाना सीख गए होंगे। अब मैं सिखाता हूं आपको चार संख्याओं के कंबाइंड ratio कैसे बनाते हैं, और साथ के साथ examples भी लेते चलते हैं। हम एक एग्जांपल और लेते हैं भाई तीन संख्याओं के लिए या चार संख्याओं के लिए, जो भी है। तीन संख्याओं का ही भाई, ए ratio दो तीन दे रखा है, बी और सी दे रखा है चार और पांच, ठीक है, वही क्वेश्चन था आठ बारह पंद्रह जो भी हमने किया था। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, अगला, हाँ जी, अब देखो ए ratio बी दे रखा है ये और बी ratio सी दे रखा है चार एक। अब मुझे चाहिए सी ratio डी भी दे रखा है बच्चा, चार संख्याएं आ चुकी हैं। अब ए बी सी डी चारों का combined ratio चाहिए, ठीक। मैंने आपसे बोला कि आपको करना क्या है combined ratio के लिए, सबसे पहले कॉमन वाले टर्म को ढूंढना है। अगर कॉमन टर्म ढूंढ लिया और किसके साथ कॉमन है, उसके दोनों वाले दो जो संख्याओं के साथ कॉमन होगा उन दोनों को एक साइड इधर एक साइड इधर रख दीजिए बिना हिचकिचाए। तो भाई सबसे पहले मैंने देखा इन दोनों ratio में क्या कॉमन दिखा मुझे, बी कॉमन दिख गया। तो बी को उठाओ और लिख दो, बी को उठा लिया और लिख दिया। अब देखो उधर बी किसके साथ कॉमन है, ए के साथ कॉमन है और सी के साथ कॉमन है। तो एक तरफ ए लिख दो और एक तरफ सी लिख दो। अब आप मन बना सकते हो, इधर ए भी लिख सकते हो इधर सी लिख सकते हो, उत्तर पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि combined ratio जो मांगेगा वो बाद का है, लेकिन हमें जो बनाना है वो पहले हम अपना बनाएंगे और अपना बनाएंगे भाई तब जाके हम दूसरे का कुछ देखेंगे। तो पहले अपने लिए करो जिससे आप दूसरों के लिए भी कर सको, ठीक है। अब यहां पर कॉमन देखो भाई, अब आगे कॉमन देखते हैं हम इन दोनों में तो बी हो गया, अभी इन दोनों में कॉमन कौन दिखा लाला, सी दिखा, तो इन दोनों में कॉमन मुझे सी दिख चुका है, ठीक। और यहां से ये सी कॉमन हो गया। अब देखो सी कॉमन है किसके साथ, बी के साथ और डी के साथ, तो सी को बी और डी दोनों के बीच में बैठना है, सी को बी और डी दोनों के बीच में बैठना है, दोनों के साथ बैठना है भाई। तो अब देखो सी ये रहा, अब बीच में बैठेगा, अब एक तरफ पहले ही बी को बैठाए बैठा है तो सिटिंग अरेंजमेंट लगा लो ना बच्चा। तो भाई सी के बगल में एक तरफ, यानी सी को बीच में बैठना है बी और डी के, तो एक तरफ बी आ चुका है तो दूसरी तरफ किसके लिए बची है, डी के लिए, तो यहां डी बैठ चुका है। अब वैल्यू पुट करना शुरू कर दीजिए। ए का वैल्यू कितना, दो, बी का वैल्यू कितना बच्चा, तीन, ठीक है। अब बी का वैल्यू कितना बच्चा फिर से, बी का वैल्यू फिर से कितना बच्चा, चार, तो ठीक है भाई बी का वैल्यू चार, तो लाइन नहीं शुरू कर दीजिए। अब सी का वैल्यू कितना भाई, एक, तो यहां एक पुट कर दीजिए। अब देखो उधर आगे सी का वैल्यू दो आ गया, तो अब दो सी के नीचे ही आएगा लेकिन नई लाइन से, ठीक। अब डी का वैल्यू कितना भाई, तो यहां से डी का वैल्यू है पांच, तो आप यहां डी के नीचे पांच लिख दीजिए। और मैंने आपको अभी अभी पढ़ाया है क्या कि जो आपको ये खाली जगह दिखाई दे रही है इनमें इनके बगल वाले को पुट कर दो। तो भाई खाली जगह यहां पर ये दिखाई दी तीन हो गई, यहां पर दिखाई दी तो ये भी तीन हो गई, यहां पर दिखाई दी तो ये एक हो गई, यहां पर दिखाई दिया तो ये चार हो गया, यहां पर बच्चा दो हो गया, यहां पर भी आपका दो हो गया क्योंकि बगल वाला यही है। अब मल्टीप्लाई कर दो, अगर कट रहा है तो काट दो, लेकिन जरूरत नहीं है आप क्योंकि गलती कर बैठ जाओगे, तो पहले आप मल्टीप्लाई कर लो इनका। दो चार आठ और आठ दूनी कितने हो गए भाई, सोलह, ठीक है। और यहां से आपका तीन चार बारह, बारह और दो कितने हो गए भाई, चौबीस।
तीन एकम तीन और दूनी छह, मल्टीप्लाई करना है बच्चा, दोबारा से बोल रहा हूं मैं, तीन एकम तीन और पांच पंद्रह। अगर अब ये आपकी ये कैंसिल आउट हो रहे हैं तो आप काट दीजिए, नहीं हो रहे हैं तो आप उत्तर लगा दीजिए सोलह चौबीस छह पंद्रह, जो ऑप्शन सी होगा। क्लियर है? तो आप ये आपका combined ratio भी बनाना सीख गए होंगे आप चार संख्याओं के लिए। अगर पांचवी होती तो उसको भी ऐसे ही कॉमन देखते हुए बढ़ाते, छठवीं भी होती तो उसको भी ऐसे ही कॉमन देखकर ही बढ़ाते। ठीक है, अब एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब देखो हम ये combined ratio बनाना चाहते हैं। अब की बार कितनी संख्याएं भाई, पांच संख्याएं। तो पांच संख्याओं का combined ratio बनाना बड़े प्यार से बनाएंगे बच्चा, बिल्कुल डरना नहीं है, ऐसे ही बनाएंगे। और कैसे बनाएंगे भाई कि आप ए और ये बी दी, देखो कॉमन कौन है, बी, तो पहले बी को पकड़ लो। बी किस किस के साथ कॉमन है, ए और सी के, तो ए और सी के साथ कॉमन कर दो। अब यहां से आपका सी कॉमन है किसके साथ, बी और डी के, तो यहां डी हो गया। अब देखो डी कॉमन है सी और ई के, तो यहां पर ई पुट कर दो। अब वैल्यू पुट कर दो भाई, ए की दो, बी की एक, आपकी बी की तीन, सी की दो, यहां से सी की बच्चा कितनी तीन और डी की चार। ठीक है, अब नई लाइन में फिर से डी की कितनी भाई पांच और ई की कितनी दो। अब ये खाली जगहों को भर दो, एक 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 दो दो चार तीन तीन, यहां पर तीन पांच पांच पांच। अब इनका मल्टीप्लाई कर दो और आएगा वो आपका आंसर होगा। ठीक है, अब सिर्फ मल्टीप्लाई करना है। अब देखो यहां पर सीखो कि अगर कट रहा है तो काट दो भाई। अब देखो उधर दो सबके पास है भाई, देखो दो इस लाइन में नहीं है तो नहीं कटेगा, तीन सबके पास है, इस लाइन में है, इस लाइन में भी है, इस लाइन में भी है, बट इस लाइन में नहीं है, इस लाइन में नहीं, तो तीन से भी नहीं कटेगा। फाइव यहां है, यहां है, यहां है, यहां है, लेकिन यहां नहीं है, तो फाइव से भी नहीं कटेगा, आपको मल्टीप्लाई ही करना पड़ेगा। तो कर लो भाई, दो इंटू तीन छह हो गया, छह तिया अठारह हो गई, अठारह पंजे नब्बे हो गया। अब यहीं से तीन एकम तीन, तिरका नौ, पंजे पैंतालीस। ठीक है भाई, टू वन जा टू, थ्री जा सिक्स, फाइव जा थर्टी, एंड वन टू जा टू, फोर जा एट, फाइव जा फोर्टी, यहां से टू जा वन आपका एट और सिक्सटीन। अब कैंसिल आउट हो रहा हो तो कर लो, नहीं तो मेरे हिसाब से तो नहीं होगा क्योंकि हम पहले ही चेक कर चुके थे। तो नब्बे पैंतालीस तीस चालीस सोलह, तो नब्बे पैंतालीस तीस चालीस सोलह ऑप्शन सी है आपका आंसर। क्लियर है? आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ये combined ratio बनाना भी आ गया होगा। मैंने क्या बोला आपसे कि आप कॉमन को पकड़िए, वहां से सॉल्व कीजिए और करते रहिए, उसके साथ ही चलते रहिए। तो मैं आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।